अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर चैप्टर नाइन का सेकंड लेक्चर है हमारे पास, कंसंट्रेशन यूनिट्स ऑफ सॉल्यूशन। हमारे पास एक सॉल्यूशन है, उसको हम कितनी तरह से, कितने उसके यूनिट्स हैं कंसंट्रेशन के, तो हमारे सिलेबस में पाँच दिए हुए हैं, इसके अलावा और भी होते हैं, ठीक है। तो पहला है हमारे पास परसेंटेज कंपोजिशन, दूसरा मोलैरिटी, तीसरा मोलैलिटी, चौथा मोल फ्रैक्शन, पांचवा पार्ट्स पर मिलियन, पीपीएम इसे हम लिखते होते हैं, पीपीएम फॉर पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। इसके अलावा भी होता है, पार्ट्स पर बिलियन होता है, पार्ट्स पर ट्रिलियन होता है, नॉर्मेलिटी का सोल्यूशन होता है, फॉर्मेलिटी का होता है, ये भी और भी सोल्यूशन होते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे सिलेबस में पहले ये पांच दिए हुए हैं, तो हमने ये डिस्कस करना है। इन पहले पांच में से आज हमने फर्स्ट डिस्कस करना है, जिसे हम परसेंटेज कंपोजिशन कहते हैं। परसेंटेज कंपोजिशन जो है वो चार तरह की हैं हमारे पास। कौन कौन से है? पहली है परसेंटेज वेट बाय वेट। अच्छा, आपने एक बात जो है वो इम्पॉर्टेंट है, वो याद रखनी है। अगर आपको एक मेन चीज़ इसमें समझ आ गई तो बाकी आप सारे डिफाइन और फार्मूला सिंपली हैं, क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। आपने क्या देखना है, परसेंटेज, पहला वर्ड परसेंटेज, फिर है हमारे पास एक ऊपर चीज़ लिखी हुई है, ठीक है, और एक नीचे। ऊपर जो है यहाँ पे हमारे पास सल्यूट होगा, हमेशा यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, सल्यूट, और नीचे जो है हमारे पास वो क्या होगा, वो हमारे पास सल्यूशन होगा। अब ऊपर सल्यूट लिखा हुआ है और नीचे सल्यूशन। सल्यूट को जो है वो दो तरह से हम लिखेंगे, या उसके वेट की बात करेंगे या मैस कह लें उसको, ठीक है। जब भी उसका वेट या मैस की बात होगी तो वो हम ग्राम में लिखेंगे, ठीक है, ग्राम में लिखेंगे। और जब उसके वॉल्यूम की बात होगी तो वॉल्यूम के लिए हम क्या लिखेंगे, सी एम क्यूब लिखेंगे। वॉल्यूम के लिए हम सी एम क्यूब लिखेंगे। इसी तरह जो हमारे पास सोल्यूशन है वो भी या वेट होगा उसका, मैस होगा, तो अगर वेट हुआ या मैस हुआ तो उसको हम ग्राम में लिखेंगे, लेकिन अगर वो वॉल्यूम हुआ तो फिर हम उसे सी एम क्यूब में लिखेंगे, ठीक है। तो डिफाइन यहीं से क्लियर हो जाएगी। जब भी आएगी डिफाइन तो आपने पहले लफ्ज़ पे गौर करना है कि पहला क्या लिखा हुआ है। जो पहले होगा वो सल्यूट होगा, जो बाद में होगा वो सोल्यूशन होगा। और अगर वेट बाय वेट जैसे हमने पहले लिखी है तो percentage weight by weight, it is weight of solute, ये वेट है किसका, सल्यूट का। अच्छा, वेट की जगह पे आप यहाँ पे मैस भी लिख सकते हैं, it is mass of solute dissolved per hundred parts by weight of solution.
कि आपने हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन बनाया है, ठीक है, उसमें जो सोल्यूशन के अंदर जो सल्यूट आपने डाला है वो कितना डाला है, वो आपने पाँच ग्राम डाला है, ठीक है। सोल्यूशन बनता कैसे होता है? सोल्यूशन जो है वो सल्यूट प्लस सॉल्वेंट के मिलने से बनता होता है। अब सल्यूट क्या होता है, सॉल्वेंट, ये पहला लेक्चर आपने अगर देखा है तो वहाँ पे मैंने डिफाइन बताई हुई है। सल्यूट जो सोल्यूशन का कंपोनेंट कम मिकदार में होता है वो सल्यूट होता है, जो हल होने वाला होता है उसे हम सल्यूट कहते हैं। और सॉल्वेंट सोल्यूशन का वो कंपोनेंट जो ज़्यादा मिकदार में होता है उसे हम सॉल्वेंट बोलते हैं, जो हल करता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास है five percent W by W sugar solution. अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि पाँच ग्राम शुगर लेके, ठीक है, उसे पानी में हल करके उस सोल्यूशन का वेट टोटल कितना कर लिया गया, हंड्रेड ग्राम, ठीक है। तो ये हमारे पास सोल्यूशन क्या बन गया, five percent weight by weight sugar solution, ठीक है। अब फार्मूला क्या है इसका परसेंटेज बाय वेट फाइंड करने का, मैस ऑफ सल्यूट, मैस के साथ छोटा सा जी लिखा हुआ है, इस जी का मतलब gram, over mass of solution into hundred. तो ये हमारे पास सोल्यूशन का वेट जो है वो, और उसको मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड से, तो आपके पास क्या आ जाएगी, परसेंटेज आ जाएगी mass by weight by weight या मैस बाय मैस। नेक्स्ट है हमारे पास परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। जी, वेट बाय वॉल्यूम, इसका मतलब वेट जो है वो किसका होगा, सल्यूट का। It is mass of solute, ठीक है, मैस किस में आ गया, ग्राम में। Dissolve per hundred parts of solution, जिसे किस में डिसॉल्व किया गया है, एक सोल्यूशन के अंदर डिसॉल्व किया, इस एक सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व करके उसका सोल्यूशन बनाया गया है, और उस सोल्यूशन का वॉल्यूम कितना रखा गया है, उस सोल्यूशन का वॉल्यूम रखा गया है हंड्रेड सी एम क्यूब, ठीक है। तो ये हमारे पास जो सोल्यूशन होगा वो परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम होगा। Percentage weight by volume ten percent, example है हमारे पास ten percent weight by volume sugar solution. इसका क्या मतलब है कि दस ग्राम हमने शुगर लेके उसे पानी में डिसॉल्व किया और उसका टोटल वॉल्यूम कितना कर लिया, हंड्रेड सी एम क्यूब कर लिया, ठीक है। तो ये हमारे पास सोल्यूशन तैयार हो गया परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम। यहाँ पे हमें जो सोल्यूशन है उसके मैस का पता नहीं होगा, टोटल मैस का, सोल्यूशन के मैस का नहीं हमें पता होगा कि कितने ग्राम्स है। हाँ, हमें सिर्फ सी एम क्यूब का पता होगा, लेकिन हमें साथ सल्यूट के ग्राम्स का पता होगा। नेक्स्ट है हमारे पास परसेंटेज वॉल्यूम बाय वेट, जो आपने अभी पढ़ी उसका उलट है ये। It is number of C M cube of solute dissolve per hundred gram of solution. आपने सल्यूट लिया सी एम क्यूब में, उसे जो है सॉल्वेंट में डिसॉल्व किया और उस सॉल्वेंट को डिसॉल्व कर, उसके अंदर डिसॉल्व करने के बाद जो सोल्यूशन बना उसका टोटल वेट आपने कितना कर लिया, हंड्रेड ग्राम कर लिया। तो इस वक्त जो आपके पास सोल्यूशन तैयार हुआ वो क्या हुआ, परसेंटेज वॉल्यूम बाय वेट वाला। फॉर एग्जांपल है हमारे पास ten percent V by W alcohol solution. इसका मतलब है कि अल्कोहल हमने कितना लिया है, टेन सी एम क्यूब लिया है और उसको क्या किया है हमने सॉल्वेंट में डिज़ोल्व करके टोटल वेट कितना कर लिया है, हंड्रेड ग्राम कर लिया है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, परसेंटेज वॉल्यूम बाय वेट। इस सोल्यूशन का हमें वेट पता होगा, हमें वॉल्यूम सोल्यूशन का वॉल्यूम नहीं पता होगा, टोटल सोल्यूशन का वॉल्यूम हमें नहीं पता होगा। नेक्स्ट है हमारे पास percentage volume by volume. It is the number of C M cube of solute dissolved, uh, per hundred C M cube of solution. Solution हमने बनाना है और कितने सी एम क्यूब हमने सल्यूट लिया, उसको एक सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व करके हमने क्या कर लिया, उसका हंड्रेड सी एम क्यूब तैयार कर लिया। तो ये जो हमारे पास सोल्यूशन आएगा ये क्या होगा, percentage volume by volume. Most important thing, mostly used for liquids in liquid solution. ये वाला जो सोल्यूशन होता है परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम वाला, ये हम मोस्टली किसके लिए यूज़ करते हैं, लिक्विड्स के लिए। Ten percent V by V ethanol solution, ethanol ethyl alcohol को बोलते हैं, ठीक है, जो शराब होती है जिसे हम आम कहते हैं शराब। तो टेन परसेंट मतलब दस सी एम क्यूब एथेनॉल के लिए हैं, उसे डिसॉल्व करके टोटल वॉल्यूम कितना कर लिया गया है, हंड्रेड सी एम क्यूब, ठीक है। तो ये हमारा जो सोल्यूशन होगा ये क्या होगा, ten percent V by V solution. अच्छा, बुक पे लिखी हुई है, एक एक्स्ट्रा आगे लाइन लिखी हुई है कि ज़रूरी है, अ, ज़रूरी नहीं है कि जो आप दोनों सोल्यूशन को मिक्स करते हो ना तो उनका वॉल्यूम उसके बाद जो है वो उतना रहे, वॉल्यूम में भी कम या ज़्यादा हो जाता है सल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स करने से, अगर वो दोनों लिक्विड हैं। बाज़ दफ़ा उनके बराबर होता है जो टोटल आप मिक्स करते हैं। फॉर एग्जांपल एक आपने पाँच सी एम क्यूब लिया, एक दस, तो टोटल कितना होना चाहिए था पंद्रह, लेकिन बाज़ दफ़ा क्या होगा पंद्रह से बढ़ भी सकता है और पंद्रह से कम भी हो सकता है। तो वो एक स्पेशल कंडीशन होती है जिसे हम आइडियल और नॉन आइडियल सोल्यूशन कहते हैं, वो आगे हम पढ़ेंगे, वहाँ पे आएगी टर्म, ठीक है। तो ये आपने सिंपल सा एक डिफाइन है, ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन के लिए ये आपने याद करनी है। इससे रेलेवेंट जो, अ, न्यूमेरिकल्स होंगे वो भी हम नेक्स्ट जो है वो, अ, अपलोड कर देंगे। अल्लाह हाफिज़।